एक नई वीडियो के साथ आज मैं फिर हाजिर हूं आपका होस्ट और दोस्त vikrant joshi और आपका स्वागत करता हूं मैं रिव्यू मास्टर में। जैसा कि आप सभी लोग जान रहे होंगे, आज 13 फरवरी 2019 को पार्लियामेंट के अपर हाउस यानी कि राज्यसभा में राफेल एयरक्राफ्ट की डील पर CAG की रिपोर्ट सामने रख दी गई है और कुछ पॉइंट इस पे निकलकर सामने आए हैं। कौन झूठ बोल रहा, कौन सच बोल रहा, गवर्नमेंट या विपक्ष, इन सभी चीजों के बारे में इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा CAG की रिपोर्ट के परिप्रेक्ष्य में। इस वीडियो में हम लोग CAG की रिपोर्ट को शॉर्ट में समझने का प्रयास करेंगे और उसके बुलेट पॉइंट्स पे बात करेंगे। तो चलिए जान लेते हैं। CAG की रिपोर्ट को कई शीर्षकों में हम लोग समझ सकते हैं। सबसे पहले शीर्षक की बात करें तो प्राइसिंग क्या रही। राफेल की जो प्राइसिंग, नई प्राइसिंग थी वह 2.86% कम थी 2007 की प्राइसिंग की। CAG ने यह भी कहा कि डिफेंस मिनिस्ट्री का जो दावा था कि 2016 में राफेल का दाम उन्होंने 9% तक कम करवाया है 2007 के, तो वो गलत था। यह केवल 2.86% ही कम हुआ है। वहीं बात किया जाए इंडिया स्पेसिफिक इन्हेंसमेंट की, तो इस मामले में 17% कम दाम पे इस बार राफेल खरीदा गया है। पर CAG ने इन इन्हेंसमेंट्स पे भी सवाल उठाए हैं, उसके बारे में आगे बात करेंगे। रिपोर्ट का कहना है कि राफेल में 6 अलग-अलग पैकेजेस में सामान खरीदे गए, जिसमें कि कुल 14 आइटम हैं। इनमें से जो 7 आइटम हैं वो पहले के प्राइस से ज्यादा दाम पे खरीदे गए हैं, जबकि 3 आइटम जिसमें कि बेसिक एयरक्राफ्ट भी है वह पुराने प्राइस के अंतर्गत ही खरीदा गया है। तो राहुल गांधी जैसा कह रहे थे कि बेसिक एयरक्राफ्ट का दाम बढ़ा दिया गया है, तो ऐसा नहीं है, वो पुराने ही दाम पे खरीदा गया है। इसके अलावा बचे हुए जो 4 आइटम और हैं उनको पिछले के मुकाबले कम दाम में खरीदा गया है। अगले शीर्षक डिलीवरी की बात करें तो डिलीवरी पे भी CAG ने कई रिपोर्ट सामने रखी है। इसमें यह कहा गया है कि 2007 में जो ऑफर इंडिया को दिया गया था, जिसमें 18 एयरक्राफ्ट फ्लाईवे कंडीशन में आने थे, वो 50 महीनों के अंतर्गत कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग के आ जाने चाहिए थे और बाकी के बचे 18 एयरक्राफ्ट एचएएल में असेंबल्ड होने थे, जो कि 49 से 72 महीनों के अंतर्गत आने थे। पर 2016 में जो कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ उसमें पहले 18 एयरक्राफ्ट 36 से 53 मंथ के अंदर आ जाएंगे और बाकी के बचे जो 18 और एयरक्राफ्ट होंगे वो 67 मंथ के अंतर्गत आ जाएंगे, जिसमें कि आप समझ सकते हैं कि 5 महीनों का फायदा ही इंडिया को नई डील पे हुआ है। बात की जाए गारंटीज की, तो लॉ मिनिस्ट्री ने डिफेंस मिनिस्ट्री को यह कहा था कि फ्रेंच गवर्नमेंट से एक सोवरेन गारंटी साइन करवा ली जाए, पर इसके एवज में फ्रेंच गवर्नमेंट ने केवल एक लेटर ऑफ कंफर्ट दिया है, सोवरेन गारंटी नहीं दी है। इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक ऐसे स्क्रो अकाउंट को खोलने की बात कही थी जिसमें कि पेमेंट को पहले डाला जाएगा और कॉन्ट्रैक्ट में तय चीजों के पूरा होने पे ही फ्रेंच गवर्नमेंट को पेमेंट की जाएगी, पर फ्रेंच साइड ने इसको एग्री करने से मना कर दिया था। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि 2007 में डसॉल्ट एविएशन ने परफॉर्मेंस और फाइनेंशियल गारंटी को इंक्लूड किया था, जो कि पूरे कॉन्ट्रैक्ट का लगभग 25% था, पर इस बार के कॉन्ट्रैक्ट में इस तरह की कोई चीज नहीं की गई। हालांकि वेंडर के द्वारा इसको प्राइस बिड में डाला गया, जिससे कि वेंडर को तो फायदा हुआ पर यह फायदा भारत तक नहीं पहुंच पाया। यहाँ पर नई डील में कमी रह गई। टेक्निकल इवैल्यूएशन पे CAG ने जो बताया उसमें यह बताया है कि इंडिया स्पेसिफिक इन्हेंसमेंट जो किया गया उसमें चार ऐसे इन्हेंसमेंट थे जिनकी आवश्यकता नहीं थी। 2010 में इसको इंडियन एयरफोर्स ने पॉइंट आउट किया था कि इस प्रकार की इन्हेंसमेंट की आवश्यकता नहीं है, पर इन इन्हेंसमेंट को 2016 की डील में इंक्लूड किया गया। डील के कंप्लीट होने पे भी CAG ने अपनी आपत्ति दर्ज कराई है। उसमें उन्होंने कहा है कि इंडियन एयरफोर्स ने एयर स्टाफ क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट्स को प्रॉपरली कम्युनिकेट नहीं किया, जिससे कि वेंडर के सिलेक्शन में प्रॉब्लम हुई, क्योंकि वेंडर किस कंडीशन को पूरा करे यह उनको क्लियर नहीं हो पा रहा था। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि एयर स्टाफ क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट कई बार चेंज की गई, जिससे कि प्राइस एवेल्युएशन और टेक्निकल इवेल्युएशन में प्रॉब्लम आती रही, जिसका इफेक्ट इस टेंडरिंग में काफी पड़ा। उनका कहना था कि इस प्रोसेस के कंप्लीट होने में जो डिले हुआ है उसमें बहुत बड़ा हाथ इन चीजों का भी है। सो ये तो कुछ पॉइंट हो गए जिससे कि सरकार और विपक्ष दोनों आपस में एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप कर सकते हैं, क्योंकि मिलीजुली एक रिपोर्ट सामने निकल कर आई है। पर एक जो वृहद स्तर पे बात की जा रही थी कि डील महंगी हुई है, उसका कोई भी सबूत CAG की इस रिपोर्ट में निकलकर सामने नहीं आया है। CAG ने जो बताया है वो 2.86% दाम कम होने की बात की है और इंडिया स्पेसिफिक इन्हेंसमेंट के साथ 17% दाम कम होने की बात की है 36 एयरक्राफ्ट के फ्लाईवे कंडीशन में मिलने को लेकर। सो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी और आप इसको एक बड़ा थम्स अप जरूर देंगे। इस वीडियो से संबंधित कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लाइएगा। कोई नई अपडेट निकलकर सामने आएगी तो उसको मैं अगली वीडियो में जरूर इंक्लूड करूंगा। नमस्कार, thank you, जय हिंद।